इस बंच पर उपस्तित मेरे दाईं तरफ संत समाज जिनके हम लोग रिणी है यूंकि संतों की एक गरिमा होती है संतों का एक महतो होता है मुझे दुक इस बात का है कि अभी हमारा समाज संतों के महतों को नहीं समझाते है जितने वो संतों के महतों को समझ जाएगा उनकी विगड़ी भी बात बन जाएगा तो मैं सभी संतों को जैबहीन करता हूँ सतनाम करता हूँ क्यूंकि जितनी भी कराद किया हुई है उनमें संतों का बहुत बड़ा युगदान गार मैं जब अपनी बात पूरी करूँगा तो इसमें इस बात का धिकर भी लगतूँगा उसके साथ साथ आज यहां उपस्तित मेरे साथ चलके आए प्राकेश मोरिये जी हमारे मंदल के परभारी हैं हमारे जिने के अध्यक्स आजास समाई पार्टी मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ मेरी भाई बाजियों की तरह बैठे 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 नोजमान साथी भाई टीक जादा धन्यवाद संधीश्जी महराज जी का जिनों ने हमें इनवाइफ कि और मौका दिया यहां के अपनी दात रखने महापूरूस आते हैं चले जाते हैं उनकी जैन्तियां उनके लक्से को जो लक्से देखे जाते हैं दिसा दिखा गए जाते हैं उसमें हम लोग चलते रहे हैं लेकिन आज एक विशेश अउसर तो अपनी बात को शुरू करते ने से पहले संस्रोमनी सत्कुर अज़ाज जी महाराज तफादत गोतंबुद अगवान वाल्मी की महाराज गुरू नानक देव संत कभीर सभी गुरू संतों को नमन करते हुए और जिनका आज जनम जन्ति मुस्व बना रहे हैं उनके साथ साथ बाउजन समाज के कमजोर वर के तबके के लोगों के लिए काम करने वाले बाउजी अतर सिंधी जिनका जिकर किये कि उनका जियाद भूल गया मैं समझता हूँ कि जियाद भूला नहीं जाता जियाद ना धुका जाता जियाद तो यूगो यूगो तक याद रहता है मैं आज जिनका जनम दिन हम पांच तारिक को मनाएं माँच अपरेल को उनको भी नमन करता हूँ बावुजर जीवन राम जी को उनका भी समाज को आगे बढ़ाने में बहुत बड़ा युगदान और जिनका जनम हम जैन्तिस हमारों हम लोग 14 अपरेल को मनाएंगे उनको भी परम भूजने डोक्टर भावा साम बेटकर जी को भी नमन करता हूँ मैं नमन करता हूँ माने बाव साथ चाशी राम जी को और अब क्यूंकि ये काम मेरे बड़े दिल का हुआ हमारी मुक्ति का एक मातर राष्टा है वो है सिक्सा और सिक्सा के लिए चाहे सल्थान मैं धन्यवाद देता हूँ कि आपने इस रुकीवी इमारत की जिससे आने वाले कल में जोक्टर, इंजीनियर, साइंसिस, वकील, जजज और हो सकता है विधाय के अंपी भी तैयार हो आपने इस रुक्ता को दुबारे चलाने का निनने लिया मैं धन्यवाद देता हूँ यहादी कमेटी का और मेरा यह भरुसा है क्योंकि राश्पिता जोति मा फूले, जिनको उम करांती सूर्य भी कहते हैं, समाजिक परिवर्तन के अगर्दूत भी कहते हैं, जिनके हाँ जहनती भी है उन्होंने कहा कि विद्या बिना मती गई, मती बिना नीती गई, नीती बिना गती गई, गती बिना बित गया, बित बिना सुद गए इतने अनार्थ एक विद्या के कारण, विद्या के कारण, विद्या का मिलने कारण हुए, अगर विद्या है, याँ है, शिक्सा है, तभी आप दो दुश्मन का फर्क पता कर पाओगे, तभी आप अपने प्राय का और अच्छे और बुरे करम का फसा कर पाओगे, तभी आप आगे बढ़ने और पीछे जाने तो कि आपकर आप प्राइबर आप्षान नहीं है विद्धिया नहीं या नहीं है आप से बढ़ा लिखा दें मुझा रास्ता क्या है तो इस लिए क्योंकि 1848 में एहलों स्कूल राश्पिता जोदी में भूले ने खोला था और आज उसी प्रप्रों को आपने आगे बढ़ाया मैं बारें बार धन्यवाद करता हूं आपका कि आपने उनके रुके में कारवा को आगे बढ़ाया उनकी जैनती मनाने का मतलब यह नहीं है कि हम उनके स्टेचू के आगे नत्मस्तक हो जाएं उनके गले में बड़े-बड़े हार गेरें उनकी जैनती मनाने का असली मक्सद यह है कि वो जो करके गए वो जो जाते थे जो वो सबना देखते थे वो आने वाली फीडी पूरा कर कर रही हैं और मुझे आज खुसी इस बात की है कि आपने उसकी दुर्फ कदम बढ़ा है मैं लपनी चोड़ी बाते नहीं करता लेकिन यह मेरा वाद आया आप पुछे माराज जी कि जब जब हम महनत करेंगे और कुद्रत परकरती जितिर हमें अपने संतु घुर्व मापुर और मैं वही कहता हूँ जो मैं कर सकता हूँ क्योंकि हमारे गुर्वो संतु मापुर्सों ने हमें यह भी बताया है कि संता वो चामी है जिसके जड़ी आप अपनी सारी परिसानियों कहा लिखा आउ सकते हैं अगर आज मेरे पास समाई ने ताकत दी होती तो साइद आपको कर दो कर दो परिसके जड़ी तो